अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा सबसे पहले मैं इसमें प्याज ली हूँ, सिम्बला मिर्च छोटा काट की ली हूँ, लेसुन ली हूँ, लंबी कटी भी हरी मिर्च ली हूँ और अद्रक ली हूँ मैं एक कप चना ली हूँ, काबली चना है यह, मैं इसे ओवरनाइट सोक की थी और नमक डालके मैं प्रेसर कुकी थी मैं इसे 90% cookie हूँ और इसकी पानी अलग कर ली हूँ पानी को छान के मैं इसे अलग करके ली हूँ और इसमें मैं conflar powder डाल रही हूँ चार चमच अब मैं conflar powder से coating कर रही हूँ इससे अच्छी तरह से मैं mix कर दूँगी यह देखिए मैं मिला रही हूँ इसे अच्छी तरह से इस तरह से मिलाने से इस पर कोट अच्छा से हो जाएगा चने पर मैं हाथ से नहीं कर रही हूँ आप भी ऐसे ही करिएगा अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ 1-4 टीस्पून 1-4 टीस्पून मैं काली मिच पाउडर डाल रही हूँ इसमें इससे भी अच्छी तरह से मैं mix कर दूँगी अब मैं इसे चान चान के दूसरे वरतर में रख रही हूँ देखी काफी अच्छा गोट हुआ है मैं 3 टीस्पून मैंस में पानी डाल रही हूँ अब दूसरी कोटिंग मैं कर रही हूँ मैं फिर से कॉणफला पाउडर डाल रही हूँ आप अपने जरुवत के हिसाब से डाल लिएगा आपको जितना जरुवत लगे कोटिंग करने में आप उस हिसाब से डाल लिएगा मैं 3 चमण डाली हूँ इसमें पानफला पाउडर झाल रही हूँ देखिए, कोटिंग काफी अच्छा से हो गया है, अब मैं इसे फ्राई करूंगी, तील को मैं अच्छी तरह से गरम कर ली हूँ, हाई फ्लेम पे मैं इसे फ्राई कर रही हूँ, दीरे दीरे चलनी की मदब से मैं इसे डाल रही हूँ, मैं हाथ से नहीं टच करी हूँ, मैं चलनी से ही सारा डाल रही हूँ इसे थोड़ा-थोड़ा करकी मैं इधर से भी डाल दे रही हूँ अब इससे टच नहीं करूँगी मैं जब यह थोड़ा पक जाएगा तब मैं इससे चलाओंगी यह देखिए थोड़ा पक चुका है अब मैं इससे पलट रही हूँ इसी तरह मैं उलट पलट करके इससे फ्राई कर लूँगी काफी अच्छा यह लाल हो रहा है अब यह देखिए काफी लाल हो गया है अब मैं इससे निकाल ले रही हूँ चलने पर जाली पर निकालने से सॉफ्ट नहीं होता है यह जाली पर निकाल रही हूँ टीसू पर मत निकाल लिएगा अब प्लेट पर टीसू लगाके नहीं करिएगा आप यह तो डायरेक्ट प्लेट पर ही निकाल लिजेगा यह तो जाली पर रख लिजेगा आप इसकी आवाजे सुन पा रहे होंगे काफी क्रिस्टी बना है मैं चम्मच से भी आपको सुना देती हूँ अब मैं दुसरा बैच डाल रहे हूँ फ्राई करने के लिए इसे भी मैं अच्छी तरफ से लाल कर लूँगी देखें लाल हो रहा है काफी अच्छा सेकंड बैच भी मेरा त्यार हो गया है अब मैं इसे भी निकाल लूँगी दूसरे फ्राई पेन में मैं थ्री टेबल स्पुन ओल ली हूँ वेज़ेटेबल ओल ली हूँ अब मैं इसमें गार्लिक डाल रही हूँ छोटा कटा हुआ लेस्पून डाल रही हूँ यह टू टीस्पून है गार्लिक अब मैं इसमें वन टीस्पून मैं इसमें जिंजर डाल दे रही हूँ कदू कस किया हूँ जिंजर है यह अधरक है चार-पांच मैं इसमें हरी मिर्च लंबी काटके डाल रही हूँ इसे अची तरह से मैं भून रही हूँ अधरक का थोड़ा कच्चा पन चला जाएगा तो मैं इसमें प्याज डालूंगी अब मैं इसमें प्याज डाल रही हूँ इसे हलका गुलाबी करना है प्याज को प्याज देखे हलका गुलाबी हो गया है अब मैं इसमें छोटा कटा हुआ सिम्ला मिर्च डाल दूंगी मैं एक बड़ा सिम्ला मिर्च छोटा काटके डाली हूँ इसे ग्यादा नहीं भुनना है थोड़ा ही भुनना है ताकि इसका करन्च ना जाए इसे गलाना नहीं है अब मैं एक कॉन्सलरी बना ले रही हूँ एक चमच मैं कॉन्फला पाउडर ली हूँ अब इसे पानी डाल की मैं इसी कॉन्सलरी बना ले रही हूँ अच्छी तरह से मिक्स हो रहा है कॉन्सलरी त्यार हो गया है अब इसी में मैं वन टी स्पून मैं सोय सॉस डाल रही हूँ इसी में टू टी स्पून मैं रेट चिली सॉस डाल रही हूँ जाल रही होँ और टू टेबल स्पून मैं टामैटे सोउस ड्यार होँ सब को अची तरह से मैं मिक्स कर ले रही हूँ अब इसे डाल दी मैं कैप सीकब वाले में से अची तरह से मैं मिक्स करी हूँ ये प्रॉसेस आप स्लो फ्लेम पे करिएगा फ्लेम को हाई मत करिएगा मैं 1 टीस्पून कास्मीरी रेट चिली पाउडर डाल रही हूँ 1 फोर टीस्पून मैं सॉल डाल रही हूँ की सॉल्ट मैंने पहले भी डाला हुआ है चने में बॉल करते समय और कोटिंग करते समय आप उसी हिसाब से डाल लिएगा मैं 1 टीस्पून इसमें वेनिगर डाल रही हूँ सबको अच्छी तरह से मैं मिक्स करके अब इसमें चना डाल दे रही हूँ सबको अच्छी तरह से मैं मिक्स करूंगी यह देखे मैं मिक्स कर रही हूँ ताकि इसके उपर एक सॉस का कोटिंग आ जाए यह एक स्टार्टर है यह बहुत अच्छा लगता है देखी काफी अच्छा बनके त्यार हुआ है मैं इसके उपर स्प्रिंग ओनियन से सजा दी हूँ हरी प्याच को मैं स्प्रिंगल करके रखी हूँ इस पे यह क्यों जाए यह बहुत अच्छा और एक स्प्रिंग एक स्प्रिंग जाए यह न ख घ्याओ हम इसन एक स्प्रिंग इस अच्छा